हेलो OneNote यूज़र, स्वागत है आपका एक नए Tutorial में। अक्सर ही जब हम अपने OneNote में अपने डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट करते हैं, अपना डेटा स्टोर करते हैं, तो कई बार हमें अपने डेटा को एक्सपोर्ट करना पड़ता है दूसरे किसी और फॉर्मेट में। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास ये डेटा है, अब मैं चाहती हूँ ये डेटा मेरा एम एस वर्ड या फिर मैं इसकी PDF क्रिएट करना चाहती हूँ, तो ये कैसे पॉसिबल होगा? देखिए, जब भी हम अपना डेटा OneNote में प्लेस करते हैं तो उसको आप डिफरेंट डिफरेंट फाइल फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इस Tutorial में हम सीखेंगे कि कैसे हम एक वर्ड डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं अपने OneNote में जो नोट्स पड़े हुए हैं, या फिर हम PDF कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं इस नोटबुक में मेरे पास ये सेक्शन है न्यू सेक्शन एट के नाम से, जिसमें मेरे पास दो पेजेस हैं। First is my data, second is create notebook. तो दोनों में मेरा डेटा पड़ा हुआ है। अब मैं चाहती हूँ ये जो डेटा है ये मेरा OneNote में से एक वर्ड डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाए। तो उसके लिए सबसे पहला स्टेप होगा आपने फाइल में जाना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगी एक्सपोर्ट, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब देखिए, सबसे पहले जो आपसे पूछा जा रहा है वो ये है कि आप एक्सपोर्ट क्या करना चाहते हैं। आप क्या करंट पेज को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, या पूरे सेक्शन को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, या फिर पूरी notebook. Depending upon the user choice, जो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपका जो डेटा है वो एक्सपोर्ट होगा। अब मैंने यहाँ पे ये करंट जो है एक्सपोर्ट का सेक्शन सिलेक्ट कर लिया है। नेक्स्ट आ जाता है फॉर्मेट, किस फॉर्मेट में आपने इसको एक्सपोर्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे जो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं, OneNote, Word document, extensions हैं dot D O C X, dot D O C, P D F में एक्स पी एस फाइल, या फिर आप वेब पेज में भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हम डॉक्स फाइल क्रिएट करेंगे, तो मैंने इस पर क्लिक किया और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर दिया। तो अब आपको सेव एज़ का डायलॉग बॉक्स मिलेगा कि आप ये एक्सपोर्टेड फाइल कहाँ पे सेव करना चाहते हैं और आप इसका नेम क्या रखना चाहते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट अब जैसे मैंने यहाँ पे सेक्शन को एक्सपोर्ट किया है तो जो फाइल का नेम है वो मेरा सेम सेक्शन के नेम का आ गया, पीछे डॉट डी ओ सी एक्स जो है वो एक्सटेंशन आ गई। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं। देन इसको करेंगे सेव। तो कुछ सेकंड्स लेगा ये एक्सपोर्ट होने में डेटा। जब भी आपका डेटा एक्सपोर्ट होगा तो जितने भी आपने उसमें वर्ड्स लिखे होंगे, जो भी आपकी पिक्चर्स होंगी, वो सारा आपका डेटा ऑटोमेटिकली एक्सपोर्ट हो जाता है। तो देखिए ये डिपेंड करता है आपके डेटा पे। OneNote में आपका कितना बल्क में डेटा पड़ा हुआ है किसी सेक्शन या फिर किसी पेज में, उतना ही टाइम लेगा ये एक्सपोर्ट होने में। अब हमारी फ़ाइल एक्सपोर्ट हो गई है। अब मैं आपको डॉक्यूमेंट ओपन करके दिखाती हूँ।
सो ये रहा हमारा डॉक्यूमेंट, इसको ओपन करेंगे। तो ये देखिए, सबसे पहले ऊपर आया मेरे पहले पेज का नेम, ये डेट है, ये टाइम है और ये मेरा डेटा है, ये मेरी इमेज है। उसके बाद ये नेक्स्ट पेज स्टार्ट हो गया, यहाँ से उसका नेम आ गया, ये डेट एंड टाइम आ गया और ये सेकंड पेज का कंटेंट आ गया और ये पिक्चर आ गई। तो आप क्लियरली देख सकते हैं जो कुछ भी मैंने यहाँ पे अपने इस सेक्शन में सेव किया था डिफरेंट डिफरेंट पेजेस में, वो सारा का सारा मेरा एक्सपोर्ट हो चुका है। अब सेम इसी तरह आप इसकी PDF भी क्रिएट कर सकते हैं। तो प्रोसेस हमारा सेम रहेगा। फाइल में जाएंगे, एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। अब मुझे पूरे सेक्शन को करना है तो मैं सेक्शन पे क्लिक करूँगी, PDF पे क्लिक करूँगी यहाँ पे और एक्सपोर्ट करेंगे। फिर से हमारे पास सेव एज़ का जो डायलॉग बॉक्स है वो आएगा। तो मैं डेस्कटॉप पे इसको इसी नाम से न्यू सेक्शन 8, जो आपके सेक्शन का नेम है वही फाइल नेम पे लिखा हुआ है, वो आगे आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज हो जाएगा, अदरवाइज़ मैं इसको ऐसे ही करूँगी सेव। तो जितना भी हमारा ये डेटा है उसकी एक PDF फाइल क्रिएट हो जाएगी। अगर आप अपने नोट्स किसी के साथ एज अ PDF शेयर करना चाहते हैं तो आप इसके इस तरह से PDF फाइल में इसको एक्सपोर्ट कीजिए, देन उस PDF को आप फर्दर अटैचमेंट के थ्रू या डायरेक्ट उसको सेंड कर सकते हैं। तो अब हम अपनी PDF चेक करते हैं। सो ये मेरी PDF क्रिएट हो गई है, इसको हम ओपन करेंगे। तो ये देखिए, अगेन PDF में भी हमारे पास सेम उसी तरह की ऑप्शंस आ रही हैं। सबसे पहले मेरे पास फर्स्ट पेज का नेम आया, डेट आया, टाइम आया और ये आपका डेटा है, ये पिक्चर है। देन ये सेकंड मेरे पास पेज है जिसका नेम है क्रिएट नोटबुक, डेट टाइम आया और ये उसका डेटा है। तो अब आप ये PDF डायरेक्ट अगर शेयर करना चाहते हैं तो ये शेयरेबल होगी और इसको आप इजीली शेयर कर सकते हैं। तो इस वे से आप OneNote में पड़े हुए डेटा को एक्सपोर्ट करके वर्ड डॉक्यूमेंट एंड PDF फाइल को क्रिएट कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो ट्यूटोरियल से आपको बेनिफिट हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी, बेनिफिशियल लगी, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.